गुड मॉनिंग स्टुडेंट्स मैं यह सुसैनी पीएसी फाइनल एर की फिजिक्स क्लास में आपका स्वागत करता हूँ आज की क्लास में हम डिसकस करने वाले हैं ठोसो के विशिस्ट उस्मा का डिबाई मॉडल याने की इस पैसिफिक हीट ऑफ सॉलिड के लिए हम डिबाई मॉडल देख रहे हैं और इससे पहले हमने आइंस्टीन मॉडल के बारे में डिसकस किया था प्रिवियस वीडियो में तो देखो अब यह जो आइंस्टीन ने अपने अभिधारनाय दी थी अजेप्शन दिये थे ऐसे ही पहले दीजो डिबाई है उसने भी अपने क्या डिये हैं अभिधारनाय दियैं ठीक है तो हम सबसे पहले डिसकस करते हैं कि अभिधारनाय याने की अजेप्शन किसके डिबाय मॉडल है इसने क्या माना ठीक है इसने ठोसों के लिए क्या-क्या condition मानी है उसके बारे में discuss करते हैं सबसे पहले इसने क्या कहा कि जो ठोस होते हैं ना जो solid होते हैं वो समदैसिक होते हैं जिनके गुन सभी दिसाओं में क्या होंगे समान होंगे समदैसिक यानि आईसो टॉपिक ठीक है दूसरा इने ठोसों को क्या माना है प्रत्यास्त माना है इलास्टिक माना है प्रत्यास्त हम जानते हैं मैंने आपको बताया था प्रत्यास्त में क्या होता है कि external force लगाया भाईये बल लगाया जैसे rubber होता है तो विक्रत हो जाता है जैसे ही छोड़ते है फिर वापस से कौन सी स्थिती में आ जाता है प्रारम भी की स्थिती में तो इलास्टिक बताया है प्रत्यास्त बताया है ठीक है तथा सतत मीडियम बताया है माध्यम बताया है ठीक है सबसे पहले जो डिबाई है उसने क्या कहा है कि ठोस समदेशिक होता है, प्रतियास्त होता है और कैसा होता है, सततमाद्यम होता है सेकेंड जो इसने अभिदान दी है, वो क्या दी है कि जो ठोस होता है दो जो सोलिड होता है उसका प्रतिख परमालू, each atom ठीक है यूगमित दोलग के समान कारी में करता है युगमित दोलक यानि कि क्या कपल्ड ओसिलेटर की समान क्या करता है कारिय करता है ठीक है जब हमने माना था किसकी आइंस्टीन की थियोरी पड़ी थी अना तो आइंस्टीन ने किसकी तरह माना था सरलावर्द गती करते हुए माना था स्वतंत्र माना था ठीक है और इसने क्या माना है? कि जो प्रतेग प्रमानू होता है Each item होता है वो couple oscillator के समानकार करता है, couple oscillator यानि युगमित दोलग का मतलब क्या है? जैसे यह thouc होता है और यह thouc में atom होते हैं प्रमानू होते हैं, निशुचित दूरी पर होते हैं और इनके बीच की जो distance होती है वो निश्चित होती है, fix होती है इनके बीच में हमारे पास spring जैसा force होता है बल होता है ठीक है, तो अब देखो जैसे ही इनमें कमपन होते है न तो जैसे ये atom है तो इस पर इसका भी effect पड़ेगा और इस पर इसका भी effect पड़ेगा जैसे सरलोलक की बात करते थे हम ठीक है, simple pendulum की बात कर रहे थे तो ये जब हमारे पास हम इसको ऐसे खीच कर छोड़ते थे तो ये ऐसे क्या करता था दोलन करता था, vibration होते थे इसमें ऐसे, अना लेकिन जब हम couple की बात करते है तो जैसे दो होते हैं और इनके बीच में हमने क्या लगा दी spring लगा दी, युगमित तो अब इसका effect इस पर पड़ता है इसका भी प्रभाव, इस पर भी पड़ता है जिसके कारण की गती जो होती है वो क्या होती है, प्रभावित होती है तो इसने क्या कहा है कि ठोस का जो प्रतेक परमानू होता है each item होता है वो किसकी तरह बिहेव करता है किसके समानकारी करता है युगमित दोलक के समानकारी करता है second बात इसकी यह हो गई ठीक है थर्ड क्या कहता है ये देखो थर्ड ये कहता है कि एन परमानू वाले ठोस में कोई सोलिड है कोई ठोस है एन जिसके में कितने अटम है एन है कितने परमानू है एन है एन परमानू वाले ठोस में एन परमानू वाले ठोस में कुल थिरी एन प्रेसमाने विधाएं होती है ठीक है विधाएं होती है प्रेसमाने विधा का मतलब होता है नॉर्मल मोड ठीक है जिसमें हमारे पास क्या होते हैं वाइब्रेशन होते हैं कमपन होते हैं ठीक है कोई ठोस है उसमें एन परमानू है एक परमानू जो है वो कितनी दिसाओं में हमारे पास वाइब्रेशन कर सकता है कमपन कर सकता है तीन दिसाओं में तो टोटल उसमें कितने मोड होंगे थ्री से क्या कर दिया मल्टिप्लाई कर दिया तो total कितना होता है? 3N होता है ठेक है? अब ये जो 3N हमारे पास कमपन होते हैं इनकी आवरती कितनी होगी? कोई भी चीज अगर कमपन करती है उसकी क्या होती है? आवरती होती है आवरती क्या होती है? जिसे हम definition पढ़ते हैं प्रती 2nd कम्पनों की संख्या जिनकी आवरतियां यानि फ्रिक्वेंसी 0 से ओमेगा D ठीक है जो हमारे पास कम्पन हो रहे है न ठोस में उनकी आवरति कितनी होगी 0 से ओमेगा D, ओमेगा D को क्या बोलते हैं, हम D by अन्तक आवरति बोलते हैं, ठीक है D by अन्तक आवरति बोलते हैं, यानि D by कट ओफ फ्रिक्वेंसी ठीक है, तो उनकी आवरति कितनी हो सकती है 0 से ओमेगा D अब ये ओमेगा D कोन सी आवरति होती है इसे बोलते है, D by अन्तक आवरति यानि कि वो आवरति जो किसके अनुसार दी जाती है D by के अनुसार दी जाती है according to D by होती है ठीक है 0 से ओमेगा D तक कुछ भी हो सकती है कुछ भी हो सकती है यानि कि कमपन इस में से किसी भी आवरति से हो सकते हैं किस में सोलिड में ठोस में ठीक है ये जो हमारे पास कट ओफ फ्रिक्वेंसी होती है यानि कि अन्तक आवरति होती है क्या ओमेगा D ठीक है को हम बोलते हैं डी बाई अभीलाक्षनिक आवरति भी बोलते हैं क्लियर है वाद यानि के एक कर्यक्टरिस्टिक फ्रिक्वेंसी भी कहते हैं ठीक है इसके बाद फॉर्टक कि जो अभिधानना थी अजेप्शन था वो क्या था कि जो प्रेसमानने विधायं हैं यानि कि मौड ओफ कमपन हैं, ठीक है, कि कौन सा परमानू किस मौड में कमपन कर रहा है? प्रैसमान ने विधाओं की जो आवरती होती है ना ठीक है वो 0 से ओमेगा डी तक 0 से ओमेगा डी तक सतत परिवर्तित होती है continuous परिवर्तित होती है changes होती है यानि की 0 से बढ़कर ये कहां तक change हो सकती है ओमेगा डी तक change हो सकती है इसके बाद जो फिफ्ट अजेप्शन था इसका वो क्या था कि जो डी बाई अन तक आवरती होती है डी बाई अन्तक आवरती ये डी बाई अन्तक आवरती कौन सी आवरती है जो डी बाई के अनुसार देगा डी बाई देगा हमारे पास ठीक है और उस आवरती से कौन कमपन करेंगे फरमानू एटम कमपन करेंगे ना डी बाई अन्तक आवरती जो होती है ना इसका मान अनुप दोनों विधाओं में क्या होता है समान रहता है ठीक है चाहे तो हम अनुप्रस्त की बात करें और चाहे हम किसकी बात करें लॉग्रिटूडल वेव यानि अनुदेधरिये की बात करें दोनों में हमारे पास अन्तकावरती क्या रहेगी सेम रहेगी ठीक है मतलब जैसे वाइबरेशन हो रहे हैं वो अनुप्रस्त हो रहे हैं कमपन जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं या तो अनुप्रस्त की बात कर सकते हैं और अनुधेदरिये की बात करते हैं जैसे अनुप्रस तरंग होती थी और अनुधेदरी तरंग होती थी ठीक है स्प्रिंग में कौन सी तरंग उत्पन होती है विच्छोब अनुधेदरिये होता है जबकि हम एक तारले और तार को खीच कर छोड़ते हैं तो एसे vibration जो होते हैं अनुपरस्त होते हैं तो दोनों की आवरती में विदावों में क्या रहता है समान रहता है अवरती गमान यह जो अभीधारना है वो कौन सी परिमित जालक हमारे पास कोई जालक होगा लेटeशी होगी हमारे पास परेमित जालक में यानि की फिक्स लेटेसी में कंपन विधाओ की संख्या कंपन विधाओ की संख्या विधाओ की संख्या ठीक है इसका मतलब हम क्या कह सकते हैं नंबर ओफ वाइब्रेशनल मॉड्स नंबर ओफ वाइब्रेशनल मॉड्स इन फाइनाइट लेटिशी परिमित फाइनाइट लेटिश अब देखो हम सबसे पहले एक वी मिए देखते हैं बाद में इसको convert कर लेंगे 3V में वन डाइमेंशल देखते हैं बाद में 3 डाइमेंशल में convert कर लेंगे एक V में जालक क्या होगा जैसे ये परमानू ये परमानू ये परमानू ये परमानू ये परमानू इन परमानू के बीच की distance क्या है ए है इसके बीच की distance भी क्या है ए है इसके बीच की distance भी और यह हमारे पास क्या है एक solid है ठोस है जैसे हैं मार करें यह एक वी मिये है परमानु यह से विवस्थित है solid होगे हमारे पास क्योंकि solid जो है ठोस हो है वो किसे मिलकर बनाओगा परमानों से, इसमें हमारे पास क्या है, यह प्रतम एकल मैंटम है, फास्ट परमानों है, दूसरा, ईलिसरा, चूत्धा, यह नहीड बनाओं, तहक है तो अगर हम बात करें, नहीड है, किसकी जालक की, तो यह हमारे पास f point finite finite का मतलब होता है निश्चित होंगे कितने एटम हैं ऐसे नहीं है अनन्त पर मानूंगे नहीं होंगे जैसे 100 पर मानूंगे 200 पर मानूं है finite होगा हमारे पास ठीक है इसकी जो लंबाई है ना सपोज किजिए मैंने कितनी मान ली लेंथ जो है वो कितनी मान ली ल मान ली तो अब डेरिवेशन स्टार्ट करते हैं देखो माना एक सतत सतत का मतलब होता है continuous ना एक सतत माध्यम है माध्यम है जिसकी लंबाई जिसकी लंबाई कितनी है हमारे पास एल है यानि कि हमारे पास बहुत सारे परमानों जैसे रसी होती है बहुत सारे परमानों ऐसे क्या होंगे जुड़े हुए होंगे हमारे पास ठीक है और जिसकी लंबाई कितनी है टोटल हमारे पास एल है ठीक है अब जिनके परमानों ये परमानों है सारे के सारे जिनके परमानों एटम परमानों के मद्धे जो इंट्रेक्शन है अन्योन किरिया है परमानों के मद्धे अन्योन किरिया प्रतियास्त बलो की भाती होती है elastic force की बाती होती है परतियास्त बलो की बाती होती है मतलब कैसे इसको कैसे समझाओ जैसे rubber होता है जैसे क्या होता है rubber होता है अब rubber किस से मिलकर बना होता है atom से मिलकर होता है परमानों से मिलकर बना होता है बहुत जारे परमानों जुड़े होते हैं अब उसको हम क्या कर दें, खीच दें, तो पर्मानूं के बीच की दूरी क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी, जैसे हम छोड़ दें, तो वापस कौन सी स्तिती में आजाएगी? प्रारम भी कि स्तिती में आजाएगी? तो परमानों परमानों के बीच की distance बढ़ती है और फिर वापस वो इस्तिति में आ जाती है तो कौन सा force लग रहा है प्रत्यास्त बल लग रहा है elastic force लग रहा है उस पे तो इनके बीच में interaction जो होता है वो कौन सा होता है प्रत्यास्त बलों का होता है elastic force का होता है ये भी बात मान ली ठीक है तथा परमानू के कमपन जो होंगे एक परमानू की बात कर आओं तथा परमानू के कमपन याने की vibration के कमपन सरल आवर्थ गती के समान होते हैं सरल आवर्थ गती के समान होते हैं याने की एक जो atom है एक परमानू है वो क्या करेगा simple harmonic oscillation करेगा सरलावर्थ गती करता है प्रती एक परमानू सरलावर्थ गती करता है हाँ बाद में ये जुड रहे हैं तो एक दूसरे पर effect डालेंगे लेकिन एक atom की बात करते हैं एक परमानू की बात करते हैं तो क्या करता है, यह सरलावर्द गती करता है, ठीक है, यह तो हो गई, किसकी बात हमारे पास, यह जाल की बात, परिमेज जाल की बात हो गई है न, अब हम क्या करते हैं, इसमें कमपन उत्पन करते हैं, देखो कमपन कैसे उत्पन करते हैं, जब कोई प्रगामी तरंग, ठीक ह है जिसके द्वारा उरजा का संच्रन होता है ठीक है जैसे यह तरण ऐसे हमारे पास बढ़ती जा रही है यह कौन सी तरण होती है प्रगामी तरण होती है जिसके द्वारा उरजा का progressive wave होती है न को हम इसमें क्या करते है आरूपित कराते हैं, मतलब ठोस हैं और एक प्रगामी तरंग विच्छोब दे रहे हैं मुझे, ठीक है देते हैं, जब कोई प्रगामी तरंग इस जालक में संचरित होती है, इस जालक में क्या होती है, संचरित होती है, इस जालक में क्या होती है, संचरित होती है, तो जालक क के अंत में इस्थित जो एटम होता है ना जो परमानू होता है जालग के अंत में इस्थित परमानू से परावर्तित होकर परावर्तित होकर एप्रगामी तरंग यानि की क्या एप्रगामी तरंग यानि की stationary wave ठीक है, का निर्मान करती है अब देखो stationary wave क्या होती है ये हमारे पास क्या है, ठोस है ये हमारे पास ठोस है ये इसका एक सिरा, ये दूसरा सिरा किस से मिलकर बना होता है एटम से मिलकर बना होता है परमानों से, अब इसमें हमने क्या बेजी एक तरंग ये क्या करेंगे कमपन करेंगे कमपन करेंगे इस तरीके से अब देखो आपके पास क्या होता है कि एक तरंग यहां से ऐसे गई दूसरे सिरे पर टकराई तो यहां से यह वापस विपरी दिसा में क्या होती है परावर्तित होती है जैसे छट पर हम कप प्रे सुकाते हैं वो तार को ऐसे खीच कर छोड़ दें तो तरंग ऐसे जाएंगी और फिर यह टकरा कर दुवारे मिलेगी वो कौन सी तरंग होती है ऐप्रगामी तरंग होती है stationery wave होती है उसके दुवारा जो energy होती है उर्ज़ा होती है वो संचरित नहीं होती है तो यहां से हमारे पास तरंग जाएगी इस लाश्ट वाले परमाजनू से टकरा कर वापस ऐसे आएगी तो ठोस में हमारे पास कौन सी तरंग का निर्मान हो जाएगा ऐप्रगामी तरंग क निर्मान हो जाएगा जो की इस तरीके की होती है टकरा के वापस आएगी stationary wave का क्या हो जाएगा निर्मान हो जाएगा तो हमें पता लग रहा है कि ठोसों में कौन सी तरंग बन रही है according to D by A प्रगामी तरंग बन रही है A प्रगामी तरंग बन रही है stationary wave बन रही है और आप्रगामी तरंग का जो equation होता है जो समी करन होता है वो हमने 11th class में discuss किया था ठीक है और वो कैसे देते हम UN ऐसे चलती है फिर टकरा कैसे आती है UN UN क्या होता है displacement विस्तापन होता है किसके equal होता है A sin K X into X into क्या sin omega T ये equation हमने क्यों लिख दी भाया ये equation घर से नहीं लिख क्या है ये equation इसलिए लिख दी क्योंकि इसमें A प्रगामी तरंग बन गई और A प्रगामी तरंग को हम किसके द्वारा किसके द्वारा लिखते हम इस equation के द्वारा represent कर सकते हैं A sin K X into X sin omega T X क्या है एक V मिय है अभी हम किसकी बात कर रहे है एक V मिय जालक की बात कर रहे है sin omega T जै वक्रिय तरंग को represent करता है A इसका हयाम होता है amplitude होता है K X क्या होता है हमारे पास K X propagation constant जिसे हम संचरन नियतांक बोलते हैं क्या बोलते हैं हम उसे संचरन नियतांक बोलते हैं और omega क्या होती है ओमेगा क्या होती है आवरती होती है अठा X क्या है ये total distance है X क्या है हमारे पास total distance है और इसको हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि यदि हमारे पास ये A है ये 2 A है ये 3 A है ये 4 A है ये 5 A है तो इनके बीच की distance कितनी आगए 5 A यदि हमारे पास कितने atom हो N हो तो कितनी आ जाएगी N A तो X जो है वो किसके equal लिख सकते है N A अरे ये होगी या नहीं होगी A, 2 A, 3 A, 4 A, 5 A अगर N atom हो N परमानू हो तो कितनी होगी इसके लिख ये X is equal to N A होगी ये जो लंबाई है X is equal to क्या होगी N A होगी इसके बाद जो जालक होता है latency होता है कि दोनों 0 की बात करें दोनों 0 की बात करते हैं दोनों पॉइंटों की बात करते हैं 0 वाले की तो इस condition में U 0 is equal to UN is equal to क्या होता है 0 होता है ये भी क्यों होता है देखो ये क्यों होता है देखो ये तरंग है यहाँ पर यहाँ से चली और ये ऐसे विच्छोप चल रहा है पर ये टकरा कर यहाँ आया ठीक है तो यहाँ पर विच्थापन इस point पर और इस point पर क्या होता है 0 होता है ये first item पर मान होए और ये last है तो यहाँ से चलेगा यहाँ 0 और यहाँ से चलेगे यहाँ विच्थापन initially में और final में प्रारम में और अंत में विस्थापन क्या होता है जीरो होता है यानि जीरो वाले पर मान उपर और एनवे पर मान उपर ये वाले पर और ये वाले पर विस्थापन क्या लिख सकते हैं displacement कितना लिख सकते हैं, कोई तरंग नहीं होती है, यहां तरंग नहीं बनती है, यानि कि इसको हमने क्या लिख दिया, 0 लिख दिया, ठीक है, L क्या है, इसकी लंबाई भी बोल सकते हैं, अगर यह 0 आजाता है हमारे पास, तो हम क्या लिख सकते हैं, sin omega t से तो मतलब है नहीं ये विस्थापन है un इसको अगर हम 0 कर देते हैं ये आयाम है ये 0 नहीं हो सकता समय की बात अभी चली नहीं रही किसकी बात चल रही है विस्थापन की तो हम किसको 0 लिखेंगे sin k x is equal to क्या आएगा 0 आएगा क्योंकि displacement की बात हो रही है विस्थापन की बात हो रही है अब इस sin k x की जिगे ये आगे हमारे पास sin k x की जिगे हम अभी k x लिख देते हैं और हमारे पास x की जिगे हम क्या लिख सकते हैं n a is equal to 0 इस तरीके से हम value को क्या कर सकते हैं पुट कर सकते हैं ठीक है यह किसमें बढबते हैं डी बाई मोडल पे दा अब देखो अब यह Sign की कि संख्या कुल परमानों की संख्या is equal to nx, x मतलब एक वी मी दिसा में into क्या पाई, ठीक है, math में पढ़ते हो nx की value क्या होती है, एक दो तीन होती है, ठीक है, यहां से हम किस की value निकाल जगते हैं, kx की value निकाल जगते हैं, क्या आएगी हमारे पास kx की value, kx की आएगी, nx into क्या, pi, nx into क्या, pi upon क्या, n a, nx into pi upon n a, और देखो n a क्या है, n a क्या थी, यह total x थी न, यह पूरी की पूरी, अभी बताया है न, यह है, एक item दूसरा तीसरा चोथा, यह a, यह a, यह a, यह a, तो total कितना हुआ, x, कुल दूरी x, कितनी is equal to n a के बराबर, इसे ही हम लिख सकते हैं, लंबाई भी है यह, थोस की क्या है, यह लंबाई भी है, तो इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, nx pi upon क्या, l, ठीक है, kx की value कितनी आएगी, nx into pi upon l है, और हम लिख सकते हैं, l is equal to n a, is equal to क्या, रिप्रेजेंट कर रहा है, थोस की लंबाई को, रिप् किन दे देते हैं, clear है यहां तक, derivation है, तो derivation तो हम discuss करेंगे, अब यह तो हमारे पास क्या था, एक वीमिये की बात हो रही थी, यदि हमारे पास क्या हो, घनिये जालक हो, ठीक है, कैसा हो, घनिये जालक हो, अभी तो कैसे जुड़े हुए थे, यह, एक वीमिये में हुए थे, घन का मतलब कैसे होता है, हमारे पास, ऐसे जुड़े होंगे, यह, ऐसी shape में, यह, एसे, और इसमें हमारे पास क्या होंगे, atom होंगे हमारे पास, तो घनिये में किस की बात होगी, xx की बात होगी, yx की बात होगी, और zx की बात होगी, तो यह तो condition हमने किस के ल देते हैं, तो 3B में के लिए y दिसा में क्या होना चाहिए, यहां से लिख सकते है, कり y is equal to, ठीक है, एन x के क्या आएगा, n y into pi upon, ठीक है, एन जाएन भी लिख सकते हैं, और l के लिख सकते हैं, और k z is equal to क्या आएगा n z into pi upon l आजाएगा आएंगे या नहीं आएंगे बिल्कुल आजाएंगे ठीक है और इसको हम दे देते हैं क्या equation number third देते हैं clear है तो अब हम यहां पर क्या बना सकते है equation बना सकते हैं क्या इनकी value हम किसमें रखते हैं समी करन ठीक है किसकी value इनसे है न समी करन एक से लेकिन अब आपको 3V में बनानी है यह तो 1V में थी अब 3V में बनानी है तो un is equal to a तो आएगा a आयाम है a अब इसमें क्या है sin kx है तो इसको लिखते हैं sin kx into x लिख देंगे उसके बाद sin फिर अब इसमें x की दिशा में था y और z वाला भी आएगा sin ky into y sin kz into kya z और last में हमारे पास क्या बन रहा है sin omega t बन रहा है ठीक है तो यह इस तरीके से हम इसको किसमें convert कर देंगे 3 direction में कर देंगे 3 vm e में कर देंगे और solve करते हैं देखो इसको u n is equal to इसमें हम value रख देते हैं देखो a sin kx की value कितनी है kx की value है n x pi upon l इन्टू क्या है इन्टू कहां गया x है x लिख देंगे इन्टू sin इसकी value क्या है ओहो दुबाल लिख दिया है तो तो गर जा sin ky की value क्या है ky की value n y pi upon l इन्टू क्या y और फिर तीसरा क्या है sin और kz की value क्या है n z pi upon l इन्टू क्या z और क्या है हमारे पास sin omega t तो यह हमारे पास क्या बन जाती है equation और इसको हम देनोट करते हैं equation number 4 से denote कर देते हैं ठीक है अब देखो equation second और थर्ड को देखते हैं equation second where third से हमारे पास हम इसका square करते हैं के एक्स के वाई और के जड़ का k x square यानि x x की दिशा में k y square y x की दिशा में k z square z x की दिशा में और यहां पर क्या आएगा n x square pi square upon l square फिर यह आएगा n y square pi square upon l square अब देखो यह k x square plus k y square plus z square जैसे k vector होता है इसको हम लिख सकते है k x i cap plus ky j cap plus k z k cap अगर इसका परिमान लेना होता है परिमान लेना होता है तो वह किसके equal लिख सकते हैं kx square plus ky square plus kz square के तो इसकी जीगे हम क्या लिख सकते हैं k square लिख सकते हैं ठीक है अगर हम इसकी के k square को denote करते हैं देखो तीनों में से क्या को मना रहा है pi square upon l square तो यह बनेगा add x square plus n y square plus n z square और इन में से क्या को मना रहा है pi square upon l square और इसको भी देखो x y z है तो इसको लिख सकते हैं k square is equal to n square pi square upon kya l square लिख सकते हैं ठीक है और यहां से हम क्या करते हैं n square की value निकाल लेते हैं और n square की value आईगी न वो क्या आईगी k square l square upon kya pi square ठीक है k square की value क्या आईगी n square बराबर k square l square upon pi square आईगी अब देखो जब भी हमारे पास हम तरंग बेशते हैं उसमें प्रगामी तरंग या जो ए प्रगामी तरंग बेशते हैं उसका क्या होता है हमारे पास vague होता है क्या होता है हमारे पास vague होता है तो देखो v is equal to होता है omega upon k omega तो क्या है आवरती है और k क्या हमारे पास संचरन नियतांक है तो हम यहाँ पर k की value निकाल सकते हैं k is equal to क्या होगा omega upon v होगा तो k की value हम रखते हैं तो क्या बनेगा omega square k की value क्या बनेगी omega square upon v square l square upon क्या पाई square बन जाएगी ठीक है कि की value क्या बन जाएगी omega square l square upon v square ठीक है अब देखो इसको हम कैसे सोर कर सकते हैं कि n square पाई square upon l square बन गया देखो इसमें तुबार देखो n square pi square upon l square बन गया न तो n square की value तो निकाली नहीं पहले n square की value निकालते देखो n square की value क्या होगी k square और यहाँ l square upon k square l square और divide किसे होगा pi square से होगा n square is equal to k square l square और divide किसे होगा pi square से होगा ठीक है अब k is equal to हम क्या लिख सकते हैं omega upon v लिख सकते हैं k is equal to क्या लिख सकते हैं omega upon v लिखो देखो तो omega square upon v square की value क्या रिखोगे omega upon v omega square upon v square ठीक है नीचे क्या है pi square है ठीक है भई यह pi square है और उपर क्या है l square है उपर क्या है हमारे पास l square है बनी गया इसके बाद अब देखो इससे हम क्या करते हैं n की value निकाल सकते हैं तो n की जो value आएगी ना n की क्या आएगी value वो क्या आएगी k l upon क्या pi is equal to omega l upon omega l upon pi v आएगी और इसे देदेते हम equation number five देदेते हैं कितनी देदी इसे equation number five देदी ये क्या है हमारे पास component विदा है mode है vibration mode को denote करेगा n के कितने घटक होते है तीन n x n y n z ठीक है n x n y और n z जब आवरती कितनी है उमेगा है तो इतने component विदा होते हैं mode होते हैं ठीक है तो देखो वीडियो ज्यादा लंबी हो जाएगी तो हम इसके आगे का derivation जो है वो next class में देखेंगे यहां हमने किसकी value निकाल ली है company विदा याने की vibration mode की जब आवरती या frequency कितनी है हमारे पास omega है तो next class में हम इससे आगे continue करेंगे आज की class के लिए इतना ही thank you